नमस्कार शिक्षार्थियों NIOS के कम्युनिटी हेल्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप जानते हैं कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण कार्यक्रम है और practical मैनुअल आप देख रहे होंगे। जहाँ भी प्रशिक्षण केंद्रों पर आप ट्रेनिंग ले रहे हैं, वहाँ पर practical से संबंधित आपको क्लासेस दी जा रही होंगी। और एनाटॉमी फिजियोलॉजी तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आप जानते हैं कोई भी चिकित्सा संबंधित हमारी पद्धति है, उसमें हम जो ट्रीटमेंट करेंगे मैं ह्यूमन का, तो उसकी एनाटॉमी फिजियोलॉजी हमें आनी चाहिए। और उस एनाटॉमी फिजियोलॉजी में ख़ास तौर से चूँकि आप सब हेल्थ वर्कर हैं और एक हेल्थ वर्कर को ह्यूमन के जितने भी सिस्टम्स हैं वो कम से कम ज़रूर आने चाहिए, समझने चाहिए, क्योंकि जो बीमारियां हैं वो हमारे शरीर से संबंधित हैं और इन सिस्टम्स के साथ कहीं ना कहीं वो प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं। तो आज हम ख़ास तौर से जो बात करने जा रहे हैं वो है हमारा Nervous System, यानी तंत्र का तंत्र। तो जब आप अपनी लैब में जाएंगे जहाँ पर ये एनाटॉमी फिजियोलॉजी से संबंधित practical आपको कराए जाएंगे, तो वहाँ आप देखेंगे कि तंत्र का तंत्र में पहली बात तो आप स्केलेटन सिस्टम पूरा देखें तो उसमें जो ब्रेन वाला जो पार्ट है, ऊपर का जो कपाल वाला जो पार्ट है, वो सारा जो सिस्टम है हमारा, वो ख़ासतौर से जिसको हम समझते हैं कि केवल यही जो है हमारा ब्रेन का भाग है, मस्तिष्क है, या यही हमारा तंत्र का तंत्र है, तो ऐसा नहीं है। तंत्र का तंत्र बहुत ही महत्वपूर्ण है और हमारे सर से लेकर के हमारे पैर की जो नीचे एड़ी है वहाँ तक, यानी पूरे समस्त शरीर में ये फैला रहता है जाल की तरह। तो किस तरह से इसकी रचनाएं हैं, तो इस कार्यक्रम के संदर्भ में आप ये practical जो है, जो Nervous System से संबंधित है, ये आप डॉक्टर निधि गर्ग के द्वारा जानेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर निधि गर्ग, जो सहायक प्रोफेसर हैं और आयुर्वेदिक फिजिशियन भी हैं। मैं डॉक्टर निधि जी आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं, बहुत बहुत नमस्कार आपका।
नमस्कार।
और फ्रेंड्स, आप डॉक्टर निधि जी के द्वारा आप जानेंगे कि Nervous System हमारा सबसे पहले तो लोकेशन जानें कि कहाँ पर ये स्थित है और लोकेशन में पूरी बॉडी में किस प्रकार स्थित है ये भी आप जानेंगे, इसके कितने पार्ट्स हैं और संबंधित जो बीमारियां हैं वो भी आप जानेंगे, ताकि समय-समय पर जो बीमारियों के लक्षण के आधार पर उनको आप देखें, समझें, तो आप स्पेशलिस्ट के पास उस पेशेंट को रेफ़र करने में पूरी मदद कर सकें और उसका पूरा लाभ आप उठा सकें, जो कि आपकी महत्वपूर्ण ड्यूटी है।
धन्यवाद सर। जैसा कि सर ने आपको बताया, आज हम Nervous System अर्थात तंत्रिका तंत्र के बारे में बात करेंगे। यह बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है जिसके बारे में हमें जानना आवश्यक है। तो चलिए आइए बात करते हैं तंत्रिका तंत्र की। तंत्रिका तंत्र, Nervous System. आइए सबसे पहले जान लेते हैं कि तंत्रिका तंत्र किसे कहते हैं, क्या है। जिस तंत्र के द्वारा शरीर के विभिन्न अंगों और उनकी क्रियाओं का नियंत्रण एवं नियमन तथा उनका वातावरण में सामंजस्य स्थापित होता है, उसे तंत्रिका तंत्र कहते हैं। अर्थात जिस तंत्र के द्वारा शरीर के विभिन्न अंग और उनकी क्रियाएँ किस प्रकार से नियंत्रित हो रही हैं, किस प्रकार से नियमित हो रही हैं और उनका आसपास के वातावरण के साथ कैसे सामंजस्य स्थापित हो रहा है, जिस तंत्र के ये द्वारा ये सब किया जाता है उसे हम तंत्रिका तंत्र कहते हैं। इस तंत्र में मस्तिष्क, ब्रेन, मेरुरज्जु, स्पाइनल कॉर्ड और इनसे निकलने वाली तंत्रिकाओं, नर्व्स को सम्मिलित करते हैं। तंत्रिका कोशिका अर्थात न्यूरॉन सेल इसकी रचनात्मक व क्रियात्मक इकाई होती है। तंत्रिका कोशिका एवं इसकी अन्य सहायक कोशिकाएँ मिलकर इस तंत्र के कार्यों को संपन्न करती हैं। ये चित्र के माध्यम से आप देख सकते हैं कि हमारा जो Nervous System है वो कहाँ से कहाँ तक है और इसमें सेल्स कैसे इन्वॉल्व हैं। इन सेल्स से ये पूरा Nervous System बना हुआ है। ये इसकी बेसिक इकाई है, कार्यात्मक और आपकी रचनात्मक इकाई न्यूरॉन सेल है, जो आप ये देख सकते हैं साइड्स में जो बनी हुई हैं। और ये ब्रेन आपका है, ब्रेन से स्पाइनल कॉर्ड और पेरिफेरल नर्व्स, ये सारा इकट्ठा होकर के ये एक Nervous System बनाती हैं। मानव तंत्रिका तंत्र क्या है, कितने भागों में बांट बांटते हैं इसे, आइए देखते हैं। मानव तंत्रिका तंत्र को हम तीन भागों में बांटते हैं। सबसे पहला है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, जिसे नर्वस सेंट्रल Nervous System कहते हैं, और इसमें मस्तिष्क अर्थात ब्रेन, मेरुरज्जु स्पाइनल कॉर्ड, ये दो आते हैं। दूसरा है स्वायत्त तंत्रिका तंत्र, ऑटोनोमिक Nervous System, जिसमें अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, सिंपैथेटिक Nervous System और परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, पैरासिम्पैथेटिक Nervous System आते हैं। तीसरा है परिधीय तंत्रिका तंत्र, जिसमें कि जिसको हम पेरिफेरल Nervous System कहते हैं। इसमें कपालीय तंत्रिकाएं जो क्रेनियल नर्व्स हैं, मेरुरज्जु की तंत्रिकाएं, स्पाइनल कॉर्ड की नर्व्स जो हैं, और गुच्छिका, कुछ गैंग्लियाज होते हैं जो कि इसमें आपके परिधीय तंत्रिका तंत्र में आते हैं। आइए इनके बारे में अब विस्तार से जानेंगे। जैसा कि हमने आपको बताया कि मानव तंत्रिका तंत्र को तीन भागों में बांटते हैं, तो सबसे पहला हमने देखा था केंद्रीय तंत्रिका तंत्र है, सेंट्रल Nervous System. इसमें आते हैं मस्तिष्क और मेरुरज्जु। जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं, मस्तिष्क का कि इसमें क्या-क्या दिया हुआ है, मस्तिष्क में क्या-क्या भाग आते हैं और यह किस प्रकार नीचे मेरुरज्जु से, स्पाइनल कॉर्ड से जुड़ा हुआ है। इसमें सबसे पहला है मस्तिष्क, जैसा हमने देखा था। यह संपूर्ण शरीर तथा स्वयं तंत्रिका तंत्र का नियंत्रण कक्ष है। यह खोपड़ी के भीतर कपाल जो स्कल है उसमें स्थित होता है। इसका वजन 1200 से 1400 ग्राम होता है। मस्तिष्क के चारों ओर झिल्लियाँ अर्थात मेम्ब्रेन्स होती हैं जो इसको सुरक्षा प्रदान करती हैं। इन झिल्लियों को मेनिंजेस कहते हैं। ये तीन प्रकार की होती हैं। तो जो आपका मस्तिष्क है यह है पूरे शरीर का और स्वयं का भी नियंत्रण कक्ष है, अर्थात कंट्रोल रूम के जैसे ये काम करता है और यह आपके स्कल के भीतर रहता है। इसके सुरक्षा के लिए इसमें चारों ओर झिल्लियाँ पाई जाती हैं जिसे हम मेम्ब्रेन्स कहते हैं। ये इसको सुरक्षा देती हैं और इन झिल्लियों को हम मेनिंजेस कहते हैं। आगे हम देखेंगे कि इन मेनिंजेस में भी कुछ रोग हो सकते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं आगे हम जानेंगे। अब मस्तिष्क को भी निम्न प्रमुख भागों में बांटा जाता है। सबसे पहला है प्रमस्तिष्क, जिसे हम सेरिब्रम कहते हैं। यह मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है। यह इच्छा शक्ति, स्मरण शक्ति, अनुभव, सुनने, देखने, सूंघने, बोलने की शक्ति, बुद्धि और चतुराई का केंद्र है। ये जो आप ब्लू कलर का देख रहे हैं पार्ट इसमें चित्र में, यह आपका प्रमस्तिष्क अर्थात सेरिब्रम है। इसके अंदर विभिन्न आपके केंद्र होते हैं जिसमें कि इच्छा शक्ति, स्मरण शक्ति, सुनने, देखने, सूंघने और बोलने की शक्ति के केंद्र होते हैं। साथ के साथ आपने जाना कि यह बुद्धि और चतुराई का केंद्र भी होता है। दूसरा इसका भाग होता है अनुमस्तिष्क। इसका मुख्य कार्य शरीर का संतुलन बनाए रखना है तथा मांसपेशियों को नियंत्रित करना है। अनुमस्तिष्क को हम सेरिबेलम भी बोलते हैं। चित्र में जो आप लाल रंग का भाग देख रहे हैं ये आपका अनुमस्तिष्क है। क्योंकि ये छोटा है और मस्तिष्क का कार्य करता है इसलिए इसे अनुमस्तिष्क बोलते हैं। इसका मेन जो कार्य है, मुख्य कार्य है शरीर का संतुलन बनाए रखना, अर्थात जो आप आराम से चल पा रहे हैं बिना गिरे या बिना चक्कर खाए या आपको समझ में आता है कि सीधे जाना है, कैसे जाना है, तो यह सब कार्य अनुमस्तिष्क का होता है और मांसपेशियों को नियंत्रित करना भी अनुमस्तिष्क का कार्य है। तीसरा मस्तिष्क का भाग होता है पॉन्स। यह श्वसन को के नियंत्रित करता है। इसमें जो आप ये पिंक कलर का आप पार्ट देख रहे हैं ये आपका है पॉन्स, जो कि श्वसन केंद्र इसमें रहता है और आपके श्वास संबंधी केंद्रों को नियंत्रित करता है। इसमें चौथा आपका पार्ट रहता है मेडुला ऑब्लंगाटा। इसमें अनेक केंद्र होते हैं जो अनेक अनैच्छिक क्रियाओं जैसे हृदय की धड़कन, रक्तचाप, उल्टी आना, खांसने आदि का नियंत्रण करते हैं। यह मस्तिष्क का अंतिम भाग है। जो मेडुला ऑब्लंगाटा होता है, यहाँ ये मस्तिष्क का अंतिम भाग है। यहाँ के बाद मस्तिष्क खत्म होके नीचे स्पाइनल कॉर्ड शुरू हो जाता है। जैसा कि आप इस चित्र में देख सकते हैं, जो आपका ब्राउन कलर का पार्ट है, पोन्स के नीचे वाला जो हिस्सा होता है वह मेडुला कहलाता है और मेडुला के नीचे स्पाइनल कॉर्ड आपका शुरू हो जाता है।
अब जो हमारा सेंट्रल Nervous System है उसका सेकंड पार्ट है मेरुरज्जु, जिसे हम स्पाइनल कॉर्ड बोलते हैं। मेडुला ऑब्लोंगाटा का पिछला भाग मेरुरज्जु बनाता है। इसके दो प्रमुख कार्य होते हैं। यह प्रतिवर्ती क्रिया अर्थात जो रिफ्लेक्स एक्शन होते हैं उनका नियंत्रण एवं समन्वयन करती है। दूसरा, यह मस्तिष्क से आने जाने वाले उद्दीपनों का संवहन करते हैं। जो भी आपकी स्टिमुलेशंस होती हैं ये सब स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू आपका होता है। आप चित्र के माध्यम से देख सकते हैं कि आपका स्पाइनल कॉर्ड मस्तिष्क से नीचे शुरू होकर नीचे जहां आपका सैक्रम कोकिक्स वाला पार्ट होता है वहां तक जाता है और उसके बीच में इससे ये नर्व्स निकल रही हैं जिसे हम स्पाइनल नर्व्स बोलते हैं। ये सब मेरुरज्जु से निकलते हैं और ये पूरा आपका स्पाइनल कॉर्ड है जो कि वर्टिब्रल कॉलम के अंदर स्थित रहता है। दूसरा हमारा पार्ट रहता है, भाग होता है परिधीय तंत्रिका तंत्र अर्थात पेरिफेरल Nervous System. सबसे पहले बात करी हमने सेंट्रल Nervous System की, जो सेंटर में आपका पार्ट था उसके बारे में बात करी। अब हम बात कर रहे हैं पेरिफेरल, जो आपकी पेरिफेरीज अर्थात जो आपके हाथ और पैरों में जो सिस्टम काम करता है उसकी हम बात करते हैं। इसमें आपके तीन भाग होते हैं, क्रेनियल नर्व्स जिसे हम कपालीय तंत्रिकाएं कहते हैं, मेरुरज्जु की तंत्रिकाएं स्पाइनल नर्व्स और कुछ गुच्छिका गैंग्लिया कहीं शरीर में पाए जाते हैं। तो ये सब आपके पेरिफेरल Nervous System में आते हैं। आप ये चित्र के माध्यम से देख सकते हैं जहाँ जहाँ पे ये नीले रंग के आपको धागे से जैसे तंतु दिखाई दे रहे हैं, ये आपका पेरिफेरल Nervous System का भाग है जिसके माध्यम से ये पूरे शरीर में आपका जो Nervous System है फैला हुआ है। यहीं से आपके ये जो विभिन्न प्रकार की नर्व्स हैं ये निकल निकल के आपके पूरे शरीर में जो आपकी जितनी भी संवेदनाएं होती हैं, आपको गर्म ठंडा जो भी लगता है या कहीं आपको किसी ने कुछ मारा आपको आघात का महसूस होता है, कहीं पे दर्द महसूस हुआ, ये सब इन नर्व्स के थ्रू आपको महसूस होता है। आइए इसमें हम ये देख लेते हैं कि जो हमारी ये क्रेनियल नर्व्स हैं ये कितनी हैं। बारह क्रेनियल नर्व्स होती हैं। इसमें आप चित्र में देख सकते हैं कि इनके क्या-क्या नाम हैं। Olfactory, optic nerve, oculomotor nerve, trochlear nerve, trigeminal nerve, abducens nerve, facial nerve, auditory nerve, glossopharyngeal nerve, vagus nerve, spinal accessory nerve, hypoglossal nerve. ये सब बारह जो कपालिका तं, कपाल तंत्रिका होती हैं ये आपके शरीर में पाई जाती हैं। ये सभी आपकी दो तरह की रहती हैं, सेंसरी अर्थात संवेदी, जो एक आपके शरीर में जो भी प्रतिक्रिया हुई है उसको दिमाग तक लेके जाती हैं, और दूसरी होती है मोटर जिसे हम बोलते हैं, जो आपके दिमाग से जो संदेश है वह पूरे आपके भाग तक लेकर आती हैं। जो घ्राण तंत्रिका है उसका जो कार्य होता है वो स्मेल करने का, जो सूंघने का कार्य है वह घ्राण तंत्रिका का होता है। ऑप्टिक नर्व का काम देखना होता है, ये आंखों की रेटिना से शुरू होती है। ऑक्यूलोमोटर नर्व आपकी मोटर नर्व होती है, यह नेत्र गोलक की गति जो आपके जो प्यूपिल्स होते हैं उनकी गति और जो आपके अंदर कॉर्निया उनकी उसको संकुचन को बना के रखती हैं। ट्रोक्लियर नर्व जो होती है वह मोटर नर्व होती है। यह ने, ये भी नेत्र गोलक की गति को बना के रखती हैं। ट्राइजेमिनल नर्व ये मिक्स होती है, ये दोनों तरह के कार्य करती है, सेंसरी भी और मोटर भी। यह पेशीय गति जो आपकी मस्कुलर हैं, मुख की जो मसल्स होती हैं और जो आपके स्किन की जो संवेदनाएं होती हैं उनको प्रकट करती हैं। एब्डुसेंस नर्व जो होती है यह भी मोटर नर्व है और ये भी नेत्र गोलक की गति को बना के रखती हैं। जो फेशियल नर्व है यह आपकी मिक्स्ड नर्व होती है, सेंसरी मोटर इसमें दोनों फाइबर्स होते हैं। यह स्वाद ग्रंथि, लार ग्रंथि आपकी फेशियल फेस और गर्दन से दो निकलती हैं। यह आपके गति, लार श्रवण तथा स्वाद का जो आप स्वाद लेते हैं उसको ये बताती हैं। ऑडिटरी नर्व जो होती है वो सेंसरी होती है, अंतःकर्ण में पाई जाती है। यह सुनने तथा संतुलन में मदद करती है। ग्लोसोफेरिंजियल नर्व यह मिक्स नर्व होती है। यह ग्रसनी पेशियाँ, जीभ तथा लार ग्रंथियों में से निकलती है और स्वाद निकलने, निगलने तथा लार के स्रावण में सहायता करती है। वेगस नर्व शरीर की सबसे लंबी नर्व होती है, यह मिक्स नर्व होती है। हृदय, ग्रसनी, आमाशय, श्वसन नलिका, आहार नाल तथा रुधिर वाहिनियों से ये निकलती है और जो अंतरांग, जो आपके अंदर के अंग हैं उनकी क्रियाओं का ये नियंत्रण करती है। स्पाइनल एसेसरी नर्व जो होती है मोटर नर्व होती है, गर्दन तथा कंधे की पेशियों से होती है और जो आपकी मसल्स हैं उनकी मूवमेंट्स को नियंत्रित करती है। हाइपोग्लोसल नर्व जो होती है ये जीभ की पेशियों से आती है और जीभ की गति को नियंत्रित करती है। अब जो आपकी स्पाइनल नर्व्स हैं उनकी हम संख्या देख लेते हैं और उन ये कहाँ कहाँ पाई जाती हैं देखते हैं। जो आपकी ग्रीवा रीढ़ तंत्रिकाएँ होती हैं वो आठ जोड़े होती हैं और जो प्रथम आपके जो फर्स्ट वर्टिब्रा है उससे ये नीचे की तरफ आती हैं। जो वक्षीय आपकी जो थोरेक्स से निकलती हैं वो बारह जोड़े होते हैं और प्रत्येक वक्ष में कशेरुक से नीचे से दोनों तरफ आती हैं। कटी रीढ़ आपकी जो लंबर वाला हिस्सा होता है उसमें पांच जोड़े होते हैं और यह भी दोनों तरफ निकलते हैं। त्रिक जो आपका सैक्रम वाला पार्ट है उसमें भी पांच जोड़े होते हैं और त्रिक कशेरुक के पास से दोनों तरफ ये निकलती हैं। अनुत्रिक जो आपका कोक्सीजल रीजन है उसमें एक ही जोड़ा पाया जाता है जो अनुत्रिका और सैक्रम के बीच दोनों तरफ से मिलता है। अब हमारा तीसरा भाग आता है स्वायत्त तंत्रिका तंत्र, ऑटोनॉमिक Nervous System. अर्थात यह अपना कार्य खुद से देखता है, हालांकि यह जो भी अपने निर्देश लेता है वह सेंट्रल Nervous System से लेता है, लेकिन फिर भी ये कुछ कार्य अपने हिसाब से करता है, इसलिए इसको हम स्वायत्त तंत्रिका तंत्र अर्थात ऑटोनॉमिक Nervous System बोलते हैं। इसमें दो तरह के जो तंत्र हैं वो पाए जाते हैं। एक अनुकंपी तंत्रिका तंत्र जिसे सिंपैथेटिक Nervous System कहते हैं, दूसरा है परानुकंपी तंत्रिका तंत्र जिसे पैरासिम्पैथेटिक Nervous System कहते हैं। जो आपका अनुकंपी तंत्र होता है वह आपको शरीर को जो फाइट और फ्लाइट मतलब आपको चीज़ों को उत्तेजित करता है, बढ़ाता है। और जो आपका पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम है, जो परानुकंपी तंत्रिका तंत्र है, वो शरीर के जो आपकी क्रियाएं होती हैं, आपका जो आ, कोई भी करने का वो आपके जो ऑर्गन्स होते हैं उनको काम डाउन मतलब आप उनको शांत करते हैं, उनको रेस्ट की स्थिति में लेकर आते हैं। जैसा कि आप चित्र के माध्यम में देख सकते हैं कि ये किन किन अंगों पर प्रभाव डालते हैं। आइए अब हम इनको एक तालिका के माध्यम से समझ लेते हैं कि जो हमारे अनुकंपी तंत्रिका तंत्र है और जो परानुकंपी तंत्र है उनका शरीर पर कैसे कैसे प्रभाव पड़ता है। जैसे आंखों की पुतलियां हैं उनको अनुकंपी तंत्र जो है वो फैलाता है और परानुकंपी तंत्र सिकोड़ता है। अश्रु ग्रंथियां जो आपकी लैक्रिमल ग्लैंड्स हैं उनको अनुकंपी तंत्र अश्रुस्राव को उत्तेजित करता है अर्थात निकालता है और जो परानुकंपी तंत्र है अश्रुस्राव को कम करता है। लार ग्रंथियां जो आपके सलाइवरी ग्लैंड्स हैं उनका जो स्राव है अनुकंपी तंत्र उनको कम करता है, परानुकंपी तंत्र उनको बढ़ाता है। फेफड़े जो श्वास अंगों को फैलाता है और जो आपका परानुकंपी तंत्र है उनको सिकोड़ता है। हृदय वह धड़कन को बढ़ाता है और जो आपका परानुकंपी तंत्र है वह धड़कन को कम करता है। रक्त वाहिनियाँ जो आपकी ब्लड वेसल्स हैं उनको अनुकंपी तंत्र सिकोड़कर रक्त दाब को बढ़ाता है, जबकि परानुकंपी तंत्र फैलाकर रक्त वाहिनियों को फैलाकर रक्त दाब को घटाता है। जो आपका आहार नाल है उनकी ग्रंथियों को यह फैलाता है अर्थात डाइजेशन करता इंक्रीज़ करता है, की जो सिक्रीशंस हैं उनको इंक्रीज़ करता है, जबकि परानुकंपी तंत्र उनके जो सिक्रीशंस हैं उनको कम करता है। जो आपका लीवर है उसके स्राव को कम करता है और जो परानुकंपी तंत्र है वह उसको ठीक रखता है। पसीने की जो ग्रंथियाँ आपके जो स्वेट ग्लैंड्स हैं उनको जो आपका अनुकंपी तंत्र है वह उत्तेजित करता है, बढ़ाता है, जबकि परानुकंपी तंत्र उसको कम करता है। गुदा की जो संकोच पेशी है उसको अनुकंपी तंत्र सिकोड़ कर गुदा को बंद रखता है, जबकि वह इसके विपरीत परानुकंपी तंत्र शिथिल कर गुदा को खोल देता है।
दूसरा, जो आपकी पेशियाँ होती हैं, जो रोम्स हो, होते हैं, जो आपके क्यूटिकल जो हम बोलते हैं, उनको सिकोड़ कर बालों को खड़ा करता है, उनके जो परा अनुकंपी तंत्र है, और जबकि परानुकंपी तंत्र जो है बालों को नीचे की तरफ गिरा देता है। अर्थात जब आपने देखा होगा कि आपको डर लग रहा है या भय होता है तो आपके बाल खड़े हो जाते हैं, जबकि आप शांत होते हैं तो आपके जो शरीर के बाल हैं वह सामान्य अवस्था में रहते हैं। तो यह सब आपके सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम के कारण होता है। बाह्य जनन अंग जो है उनको अनुकंपी तंत्र जो है उत्तेजित होने से रोकता है और परानुकंपी तंत्र उन्हें उत्तेजित करता है। आइए अब एक नज़र डालते हैं तंत्रिका तंत्र के कार्यों पर। जैसा कि अभी हमने देखा कि जो हमारा तंत्रिका तंत्र है वह विभिन्न प्रकार के अंगों के माध्यम से शरीर में कार्य करता है, तो हम ये देख लेते हैं कि वह कौन-कौन से कार्य को करता है। पहला कार्य है विभिन्न अंगों की भिन्न-भिन्न क्रियाओं का संचालन एवं नियंत्रण करना। जो हमारे शरीर में जितने भी अंग हैं वह सभी Nervous System से जुड़े हुए हैं, उनको जो भी निर्देश मिलते हैं कार्य करने के वह सब Nervous System से ही प्राप्त होते हैं। तो जितने भी शरीर के अंग हैं उनकी क्रियाएं जितनी भी संचालित हो रही हैं और जिनका नियंत्रण हो रहा है वह सभी मस्तिष्क के द्वारा किया जा रहा है। समस्त मानसिक कार्यों का नियंत्रण करना यह इसका दूसरा कार्य है। अर्थात जो भी कुछ आप सोचते हैं, विचार करते हैं, यह सब आपका मस्तिष्क के द्वारा ही किया जाता है। जो आपका Nervous System है यह सब आपका, आप दुख महसूस करते हैं, आप सुखी होते हैं, आप किसी के प्रति ईर्ष्या, द्वेष, कुछ भी जो आप आ, किसी के प्रति महसूस करते हैं, यह सब मस्तिष्क आपका जो Nervous System है, तंत्रिका तंत्र है, इसके द्वारा ही आपको सब महसूस होता है। ये सब कार्य इसी के द्वारा किए जाते हैं। शरीर को बाहरी वातावरण के अनुसार प्रतिक्रिया करने में सहायता देना, यह भी मस्तिष्क का अर्थात जो आपका तंत्रिका Nervous System है उसका ही कार्य है। जब भी आपको कोई ठंड लगती है, गर्मी लगती है, उसके अनुसार जो आपका शरीर प्रतिक्रिया करता है, आपके जो अंग प्रतिक्रिया करते हैं, वह सब आपका Nervous System के द्वारा ही महसूस होता है, आपके किया जा सकता है। जैसे आपने देखा होगा किसी पेशेंट में अगर डायबिटीज़ बहुत ज़्यादा हो जाती है, उन्हें आ, कोई अल्सर, कोई घाव हो जाता है, तो उन्हें उसमें कोई दर्द महसूस नहीं होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ का जो आपका Nervous System है वह दूसरे शरीर से कट जाता है या उसमें प्रतिक्रिया नहीं हो पाती है, वह प्रतिक्रिया लेके जाने में सफल नहीं होता है। इसलिए वहाँ जो मधुमेह का जो पेशेंट है उनको बहुत ज़्यादा दर्द महसूस नहीं होता, इसलिए वो बढ़ता जाता है तो वो वुंड बहुत ज़्यादा अल्सर का फॉर्म ले लेता है। विभिन्न ग्रंथियों एवं ऊतकों के कार्यों में समन्वय बनाकर शरीर के आंतरिक पर्यावरण का नियमन करना।
यह भी आपका Nervous System का बहुत महत्वपूर्ण कार्य है कि जो आपके शरीर में विभिन्न ग्रंथियाँ हैं, विभिन्न जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ग्लैंड्स हैं या आपके जो टिश्यूज़ हैं, उनके बीच में एक सामंजस्य बनाकर कि किसको क्या कार्य करना है, कब करना है, यह सब जो आपका Nervous System है यह डिसाइड करता है। तो उनके बीच में एक सामंजस्य बनाकर जो शरीर का अंदर का एनवायरनमेंट है उसको वह कंट्रोल करके रखता है। अगर सभी जो अंग है अपने हिसाब से कार्य करने लगेंगे तो आपका जो शरीर है वह ढंग से कार्य नहीं कर पाएगा। जैसे आपने देखा होगा कि जो हम लीवर फेल्योर या किसी अंग फेल्योर की बात करते हैं, क्योंकि उसमें फेल्योर का मतलब क्या है, वो अपने जिस हिसाब से उसको कार्य करना चाहिए वह कार्य करने में सक्षम नहीं हो पा रहा है। तो यह सब जो आपका Nervous System है उस आपके सिस्टम को, शरीर के सिस्टम को बनाए रखता है। तो यह सब इसके महत्वपूर्ण कार्य हैं। आइए अब एक नज़र डालेंगे कि इसके द्वारा कौन-कौन सी व्याधियाँ शरीर में हो सकती हैं। अगर यह ठीक से कार्य नहीं करता है या इसमें कोई चोट लग जाए, आघात हो जाए या कोई और परेशानी यदि शरीर में आती है तो हमें कैसे पता चलेगा। तंत्रिका तंत्र से संबंधित व्याधियाँ, आइए अब एक नज़र डालते हैं। तंत्रिका तंत्र से होने वाली व्याधियाँ हैं जैसे मिर्गी, जिसे हम एपिलेप्सी बोलते हैं, मस्तिष्क आवरण शोथ मेनिंजाइटिस, दिमागी बुखार एंसेफ्लाइटिस, जापानी दिमागी बुखार जैपनीज एंसेफ्लाइटिस, अर्धकपालिका दर्द माइग्रेन, उन्माद जिसे हम पागलपन बोल देते हैं, अवसाद डिप्रेशन, लकवा मार जाना, हाथ पैर कांपना, यौन अपस्मार। अब हम थोड़ा-थोड़ा इन जो बीमारियां हैं इनके बारे में जान लेते हैं, क्योंकि एक स्वास्थ्य कार्यकर्ता होने के नाते आपको पता होनी चाहिए कि यदि मनुष्य को कुछ लक्षण महसूस हो रहे हैं तो यह किससे संबंधित हैं, कि Nervous System से संबंधित हैं या डाइजेस्टिव सिस्टम से संबंधित हैं या किस अंग से संबंधित हैं, रेस्पिरेशन आपका जो श्वसन तंत्र है उनसे संबंधित हैं। कि आप अगर किसी मनुष्य की, किसी व्यक्ति की मदद करना चाहें, उसको सही डॉक्टर के पास भेजना चाहें तो आपको पता होना चाहिए कि कौन से जो व्याधियां हैं वो किससे संबंधित है और इनको हमें कहाँ भेजना है, ताकि उसका सही से, सही समय पर अच्छे से सही उपचार हो पाए और वह व्यक्ति जल्द से जल्द ठीक हो सके। तो इसलिए हम थोड़ा सा इन जो हमने व्याधियाँ आपको बताई हैं इनके थोड़े-थोड़े से लक्षण हम देख लेते हैं ताकि आप सही समय पर मदद कर पाएँ। जैसे सबसे पहले है मिर्गी। तो आप मिर्गी का तो सभी जानते ही हैं कि मिर्गी का दौरा पड़ता है कि मनुष्य के मुंह से जैसे दौर झाग आना शुरू होता है, हाथ पैर टेढ़े हो जाते हैं, मनुष्य कई बार इसमें बेहोश भी हो जाता है। तो हमें इसमें सबसे पहले जो व्यक्ति है उसको सीधा लिटाकर आसपास उसका खुला वातावरण करना चाहिए। और हमने जनरली देखा है कि लोग क्या करते हैं, अगर मिर्गी का दौरा पड़ता है तो उनको जूता सुंघाते हैं या कोई ऐसी बदबूदार चीज़ सुंघाने की कोशिश करते हैं कि जिससे व्यक्ति जो है जल्द से जल्द होश में आ जाए। ये काम हमें नहीं करना चाहिए। हाँ, लेकिन मनुष्य के मुंह में कुछ ऐसा चीज़, चम्मच वगैरह नहीं रखना चाहिए, कुछ कपड़ा वगैरह बीच में रख दें ताकि जो जीभ है वह दांतों से कटे नहीं और जल्द से जल्द उसको डॉक्टर के पास लेके जाना चाहिए।
जैसा हमने बोला था आपको कि मनुष्य जो मस्तिष्क है उसकी झिल्लियाँ होती हैं जो कि उसको सुरक्षा कवच प्रदान करती हैं। अगर इन झिल्लियों में कोई संक्रमण हो जाता है तो इसमें शोथ अर्थात सूजन आ जाती है, जिसे हम मेनिंजाइटिस, मस्तिष्क आवरण शोथ बोलते हैं। मेनिंजाइटिस में मनुष्य को सिर दर्द होता है, तेज बुखार आता है, साथ में गर्दन में अकड़न आ जाती है, वह गर्दन मोड़ नहीं सकता है। तो अगर किसी में तेज़ बुखार के साथ, सिर दर्द के साथ गर्दन में अकड़न आती है तो आपको तुरंत उसे डॉक्टर के पास लेके जाना चाहिए। उसमें घर में इलाज नहीं करना चाहिए कि बुखार है तो हम घर में ही उसको बुखार का इलाज करते रहें। हो सकता है वह मेनिंजाइटिस भी हो, ताकि उसका सही समय पर उपचार हो सके, इसलिए उसे तुरंत डॉक्टर के पास लेके जाना चाहिए। ऐसे ही एंसेफ्लाइटिस और जैपनीज एंसेफ्लाइटिस है, जिसमें कि दिमागी बुखार, दिमाग में शोथ आ जाता है। तेज़ बुखार के साथ आपको इसमें भ्रम हो सकता है, चक्कर आ सकते हैं। जैपनीज़ एंसेफ्लाइटिस जिन स्टेट्स में ज़्यादा पाया जाता है तो वहाँ पर सरकार द्वारा इसका टीकाकरण कार्यक्रम किया जाता है। तो लोगों को आपको जागरूक करना है कि जैपनीज़ एंसेफ्लाइटिस के टीके बच्चों को ज़रूर लगवाएं ताकि वह इस बीमारी से बचे रहें। अगर किसी के सिर में बहुत तेज़ दर्द है, आधे सिर का दर्द है, तो जिसे हम माइग्रेन बोलते हैं या आम भाषा में अर्धकपारी का दर्द बोलते हैं, तो उस मनुष्य को सिर दर्द के अलावा और इलाज की ज़रूरत होती है। केवल दर्द की गोलियां खाने से उसका इलाज नहीं होगा, तो उसको डॉक्टर के पास लेके जाना ताकि उसका सही तरीके से इलाज हो सके। किसी को अगर उन्माद है, जैसे हम पागलपन बोलते हैं, कुछ भी बोलता जाता है या लोगों को मारने धमकाने की ज़्यादा धमकी देता है, तो इस तरह का जो व्यक्ति होता है वह भी मानसिक रोग से ग्रस्त होता है, तो उसका भी हमें इलाज कराने के लिए डॉक्टर के पास लेके जाना चाहिए। आजकल एक अवसाद जो हम बात करते हैं डिप्रेशन की, लोगों में पाया जाता है, लेकिन इसके सिम्टम्स कुछ ऐसे होते हैं कि लोग उसको इग्नोर कर देते हैं, ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। यदि कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति से कटना शुरू कर दे, ज़्यादा बात ना करे, अपने आप से ज़्यादा किसी के साथ मिक्स ना हो, या बहुत ज़्यादा खुश हो, या आपको पता है कि खुशी कोई चीज़ नहीं है, बहुत ज़्यादा खुश हो रहा है, या फिर बहुत ज़्यादा रोना, हर चीज़ में उसको हर चीज़ में नकारात्मक चीज़ें दिखाई देती हैं, तो ऐसा व्यक्ति डिप्रेशन का शिकार हो सकता है। तो उसे आपको तुरंत डॉक्टर के पास लेके जाना चाहिए। उसके साथ ये नहीं है कि मेल जोल नहीं बढ़ाएंगे, हम इससे बात नहीं करेंगे, ये व्यक्ति ऐसी बात करता है या ये अच्छे से जवाब नहीं देता। हो सकता है वह डिप्रेशन का शिकार हो गया है, तो आपको उसकी मदद करनी है, उसको डॉक्टर के पास लेके जाना है ताकि उसका इलाज हो सके और आगे डिप्रेशन बढ़ कर के, क्योंकि क्या हो, कई बार ये जो है आत्महत्या का कारण भी बन जाता है। तो इसलिए लोगों को इससे बचाने के लिए आपको पता होना चाहिए कि अगर डिप्रेशन किसी को हो रहा है तो उसे तुरंत डॉक्टर के पास लेके जाना है, उसका इलाज कराना है।
कई बार लोगों में लकवा मार जाता है, जैसा आपने देखा होगा कि मुँह पे लकवा मार गया, जिसे हम बोलते हैं फालिज हो गया है या आधे शरीर का फालिज हो गया है, तो यह सब आपका Nervous System से ही रिलेटेड होता है। इसमें कई बार कारण भी होते हैं कि किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर बहुत बढ़ जाता है और उसमें हेमरेज हो जाता है शरीर में, तो लकवा मार जाता है। तो इसलिए आपको तुरंत अगर किसी में आपको लगता है कि मुंह टेढ़ा हो गया है या हाथ पैर कांपने, शरीर ढीले पड़ गए हैं, उठ नहीं रहे हैं, या हाथ से कुछ चीज़ छूट गई है एकदम से, आपको लग रहा था व्यक्ति ठीक है लेकिन अचानक से क्या हो गया, या उल्टी एकदम बहुत तेज़ी से उसको उल्टी निकलती है शरीर से, तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास लेके जाना चाहिए। एक इसमें आता है हाथ पैर कांपना। अगर किसी व्यक्ति के, हम इसको पार्किंसंस डिजीज़ उसमें बोलते हैं अपने मेडिकल लैंग्वेज में, कि किसी व्यक्ति के हाथ बहुत ज़्यादा कांपते हैं, वह चीज़ें ठीक से पकड़ नहीं पाता, ये ज़्यादातर आपका बड़ी एज में होता है। अगर हाथ कांपते हैं, पैर कांप, चलते वक्त पैर कांपते हैं कि उसको किसी का सहारा लेना पड़ता है, तो आपको व्यक्ति को तुरंत डॉक्टर के पास लेके जाना चाहिए ताकि उसका समय पे इलाज हो सके और वह बीमारी ज़्यादा बढ़ने से रुक जाए। यौन अपस्मार, जिसे हम हिस्टीरिया कहते हैं, इसमें व्यक्ति के जो इमोशंस हैं उस पर कंट्रोल नहीं रहता है, तो वह कभी बहुत ज़्यादा खुश होने लगता है, कभी बहुत ज़्यादा सोचने लग जाता है, कभी बहुत ज़्यादा रोता है। यह ज़्यादातर जो मिडल एज की या यंग एज की महिलाएं होती हैं उनमें पाया जाता है। तो इसमें कई बार व्यक्ति, जो महिला है, व्यक्ति है, वो बेहोश भी हो जाता है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि पेशेंट को हमें कब डॉक्टर के पास रेफ़र करना है, कब उसको लेके जाना है। स्वास्थ्य कार्यकर्ता होने के नाते अगर आपको ये चीज़ें पता होंगी तो आप व्यक्ति की अच्छे से मदद कर पाएंगे। जैसा कि अभी हमने जो तंत्रिका तंत्र है इसके बारे में जाना कि शरीर में तंत्रिका तंत्र का कार्य क्या है, स्थान क्या है, यह किस प्रकार से शरीर में कार्य करता है, तो और साथ संबंधित हमने इसकी व्याधियों को भी जाना। तो इससे आपको पता चल गया होगा कि यह कितना महत्वपूर्ण तंत्र है हमारे शरीर में, जो कि हमारे शरीर की प्रत्येक गतिविधि को, प्रत्येक कार्य को नियंत्रित करता है तथा उनका नियमन करता है। तो इसलिए इस पे ध्यान देना आपका बहुत ज़रूरी है। आशा करती हूँ आपको यह चीज़ लाभान्वित करेगी। इसके साथ ही धन्यवाद।